हेलो एवरिबन वेलकम टू अभी पीडिया पावरड बाई अभी मन्यू आईएस और सी सेट पेपर टू कि आज की क्लास के अंदर हम एवरेज डिसकुस करेंगे एवरेज पे अरेड़ी क्लास हो चुकी है हमारी एक ठीक है तो क्योंकि हम कंसेप्ट बेस्ट कोस्चन कारेंगे जो सिरीज कोई टिम है उसके अंदर से कोई एक परशन चला गया एक्सक्लीड हो जिसक्लीड हो सकता है तो वह आपको फाइड आ우ट करने तो जो इस तरह हे के कोस्ट्यन से वह आज मैं आप लोगों के साथ में डिसकस कर रहे हूं, तो important है, important है, सभी ने शुरू से end तक पूरी वीडियो को चेक करना, concept क्योंकि, concept चुल, आमारी वीडियो है, तो इसके अंदर में आप लोगों को concept क्लियर करवा है, तो पूरा चेक करना, ठीक है पीटा, तो अभी देखो, start कर रह हमने यहाँ पर लिया, क्या कह रहा है, कितने लोगों का है, यह 21 बोईज का, if the weight of the teacher was also added, अब teacher का weight और add कर दिया, जब teacher का weight add कर दिया, तो भी number of percent तो बढ़ गे group के अंदर, तो the average increase by 1 kg, what is the teacher's weight, अब देखो इस तरह के questions को आप दो तरह से कर सकते, एक तो अपना जो basic concept है, basic concept में आप लोगो को already कर वा चुके है, last class के अंदर, जो average की class थी, average palatable की दो classes हो चुके है, तो जो previous अभी तक हमारे lecture हो है, तो कर किसी ने check करने है, तो देखो description में link available है, exam specific question series का, this is totally free, तो आप वहाँ से इसको join कर सकते हो, join करोगे, तो जितने भी अभी तक lecture हो है, तो सभी lecture आपको with PDF मिल जाएंगे वाँ पर, ठीक है, description में एक link given है, सारे के सारे एक बद चेक जरूर करेंगे, ठीक है, तो अब यहाँ पर देखो क्या कह रहा है, कि average way 21 boys का, तो actual method से अगर हम करें तो कैसे करोगे आप, 21 boys है, ठीक है, कितना है, 64, तो अगर हम total की बात करें, तो total कित अब इसी तरह से अभी जब teacher आ गया, तो total कितने लोग होगे, 22 लोग होगे, total कितने परसन होगे, 22, अब 22 की average कितनी होगे, उसने क्या कहा है, कि average increase होगी by 1 kg, 64 था, 64 से कितना होगे, 65 होगे, ठीक है, कितना हो जाएगे, पैसर दुनी 130, 130 से ही होगे, अपने पास में 1430, ओक अब देखो, जब हमें teacher का weight find होगे, यह है 22 परसन, यहाँ पर 21, 22 में से अगर हम 1 minus करेंगे, 21 minus करेंगे, तो जो new percent है, उसका weight आ जाएगा, तो यहाँ पर जो teacher है, teacher का कितना हो जाएगा, फिर, माइनस करेंगे, माइनस करेंगे, तो बैटे वैल्यू कितने आगी, यह हो गया, 6, यह हो गया, 12 से 8, 86 kg, 86 answer आजा है, अब यहाँ पर थोड़ी से अपनी calculation बढ़गी, क्या-क्या, पहले हमने इन दोनों को multiply किया, time लगेगा, तोड़ा, उसके बाद इन दोनों को multiply किया, time ल एक तो बैटे यह method है, यह method है, यह हमने कोशिश करने है कि जरूरत ना पड़े, क्योंकि थोड़ी calculation बढ़ रही है, दूसरा जब हमारे पास direct करने का method है, तो हम direct भी try कर सकते हैं, direct थोड़ा देखो, different way से सोचना है, different way से सोचना है हमने, पहले क्या है अपने पास में, average यहाँ पर 1 kg, चो 1 kg इंक्रीज हुई है, तो अब वो कितने लोगों के उपर होगी, पहले कितने थे आपने पास में, 21, एक teacher आ गया, कितने होगी 22, 22 का जो effect पढ़ रहा है, 1 kg का वो पूरे 22 पर पढ़ रहा है, तो कितने kg का फरक पढ़ेगा 22, और 1 kg है, तो पर आज 22, कित आ गया, 86 kg, आंसर आ गया, यही तो था आंसर, थोड़ा clarity आ रही है, देखो दूबार बताते हूं, क्या कह रहा है हो, कि teacher आया, teacher आया, उसके वज़े से एवरेज 1 kg इंक्रीज होगी, 1 kg इंक्रीज होगी, that means कि जो 1 kg है, वो सभी में डिवाइड होगा, जितने भी लोग है, आवरेज क्या होती है, आवरेज क्या होती है, आवरेज क्या होती है, आपने पास total divided by number of person, तो जब हम आवरेज में ही increase, decrease की बात कर रहे है, तो जो increase, decrease है, वो उसका फरक भी तो सभी पे पड़ेगा, total के अंदर होगा, तो इसलिए, जो हमारे पास में, average का increase हो रहा है, वो स किलो बढ़ है, 22, सभी के अंदर डिवाइड होगा, तो 22 into 1, सभी का लगे, नहीं की किलो, सभी का एक किलो लगे, कितना होगा, 22 होगे, तो उसको add कर दिया, कितना होगा, 86 kg, देखो कितना easy है, ठीक है, एक पर formula की form में लिखवा देती हूं, आपको, क्या कह सकते हैं, आप, हाँ जी, weight of, weight of included, अब दो case हो सकते हैं, या तो person include होगा, या फिर exclude होगा, दोनों का case एक बर में बता ले तो, no down कर लेना सभी, excluded person, अब यहाँ पर मैंने weight लिख दिया, weight is, marks कुछ भी आ सकता है, आपके पास question के अंदर, करोगे कैसे, is equal to what, old average, old average, plus minus, plus minus, क्या आपके पास में, number of person, total number of person, total number of person, कब, total कब की बात कर रहे हो, latest, latest means what, after inclusion और exclusion, okay, total number of person, into, into, increase or decrease in average, अब यहाँ पर आपको होगे, मैं हम आपने plus minus लगा दिया, plus minus बेटा मैंने क्यों काया, देखो, धियान से समझो, अगर आपके पास में person include हो रहे हैं, include हो रहे हैं, तो क्या होगा, plus, ठीक है, अगर person exclude हो रहे हैं, तो क्या होगा, minus, one point, दूसरा point, यहाँ पे भी हमने increase और decrease, दो point आ रहे हैं, और multiply कर रहे हैं, अगर increase होगा, तो plus, decrease होगा, तो minus, अगर हमारे पास में number of person increase हो रहे हैं, include हो रहे हैं, और जो average हो भी increase हो रहे हैं, तो सिरफ हमने plus करना है, यहाँ पर क्या आएगा, आपका plus कर दोगा, ठीक है, बट अगर person exclude हो रहे हैं, person क्या हो रहे हैं, exclude हो रहे हैं, but average increase हो रहे है, एक point increase, एक point decrease, that means क्या आगा decrease, तो क्या करेंगे हम यहाँ पर minus कर देंगे, समझ आ रहा है, बस plus और minus का जो एक point है, यह समझ लो ध्यान से, यह important है, इसी तरह से अगर मालो ऐसा हो रहा है कि person exclude हो रहा है, person exclude हो और average भी decrease हो रहा है, दोन्नो minus minus होगे, minus minus plus, तो उस case में भी क्या कर होगे, यहाँ पर plus करोगे, okay, और question से clarity आजेगी, पोइंट एक बर ध्यान से देख लो, समझ लो, अगर आगे है well and good, एक बार नहीं तो दुबारा से rewind करके देख लेंगे, कोई doubt आ रहा है, तो जो comment section है, उसके अंदर, मुझे comment करके बटाओगे, next class के अंदर clear करने के कोशि हो रहे है, फिर क्या करोगे, तो वहाँ पर बिटे, यहाँ पर N से multiply कर देंगे, अगर number of person से multiply कर देंगे, N means कितने number of person exclude या include हो रहे है, done, next देखे, आप देखो, just next question है, क्या कह रहा है, the average weight of class of 24 students is 35 kg, average कितने आपके पास 35 kg किवान है, if the weight of teacher is included, include हो है, जो point ध्यान में रख क्योंकि प्लस माइनस का ही है, यहाँ पर सारा खे, include हो रहे है, और average भी rise हो रही है, include rise means plus होगा, include and rise plus होगा, the weight of teacher, तो weight of teacher यहाँ पर क्या आजाएगा, हमारे पास में, weight of teacher क्या आजाएगा, आप answer आ गया होगा आप लोगों का, old average 35, ठीक है, plus, अभी देखो, weight कितना increase 400 gram weight increase हुआ है, कितना kilo increase हुआ, इतना kilo increase हुआ, total number of person कितने हो गया हमारे पास में, total number of person, 24 students, teacher और आगया, that means कि, clear, कितना हो गया आपके पास में, यह हो गया हमारे 25 चोके, so, यहाँ से गया 10, कितना आगया, 45 kg, simple, बताओ, कोई डाउट इसके अब यह भी समझाने के लिए लि इसके अंतर कुछ ऐसा लिखने वारा था आपके पास, यह सिद्धा बना, देखो, यह कितना बन रहा हुआ, 0.4, 0.4 को 25 से multiply करोगे 10 आएगा, easy है, easy है, इस point को ध्यान में रखना हमने, क्या हैगा, old average जितनी भी है, वो as it is लिखलोगे, उसके बाद क्या point है, plus minus का, सिरफ plus minus ही करना है, plus minus कैसे, inclusion inclusion plus, exclusion exclusion, exclusion and decrease I mean to say, तो क्या करेंगे, plus, एक inclusion decrease, minus, एक exclusion but increase, minus, okay, next देखिए, देखो, यहां से आपको और क्लिए अटी आएगी, the average age of 14 girls and their teacher is 50, total कितने लोग है, 14 girl and their teacher, that means कि total number of person are 15 and average is 15 years, ठीक है, average कितनी हमारे पास 15, average भी फोकस करना, इतर teacher's age is excluded, अब यह क्या हो रहा है, exclude, ठीक है, teacher की age, find out क्या करने हमने, teacher को, teacher की age find out करने, अब यहां पर क्या है, plus करेंगे, minus करेंगे, ध्यान से समझा, teacher exclude हो गया, चला गया, ठीक है, average reduce होगी, less होगी, minus minus, plus होगा, by one, one, अभी number of person कितने रह गया, पर टोटल 15 थे, 15 में से एक teacher चला गया, तो बन की कितने 14, 14 into 1, ओके, कितना आएगा, 14 ही आएगा, कितना आगया, 29 years, हाँ जी बताओ, कोई समें doubt, कोई भी minor सा doubt, clear है, exclude हो रहा है, और यहां पर हो रहा है, decrease, reduce, तो क्या होगा, plus ही होगा, ठीक है, एक और बताते है, देखो यहान से, the average age of 15 boys is 25 years, 15 boys है, average है 25, if one boys is left, then average increase by one and age of excluded person, the excluded boy जो है, age find out करनी हमने, अभी क्या बता है मैंने, जो भी average given, जो भी आपके पास average given, average होगी, कितनी है, 25 years, अभी एक और point ध्यान देने वाला, क्या था, increase, decrease, exclusion, inclusion, अभी यहां पर देखो, left, left मतलब की exclusion हो रही है, ठीक है, increase means plus हो रहा है, plus minus, minus that, means क्या करोगे, minus करोगे, ठीक है, क्या करेंगे, minus करेंगे, और क्या कहा रहा है, कि 1 से कम हो रही है, average पहले आपने पास में, जो number of person कहले थे, पहले आपने पास कितने थे, 14 थे, 14 थे, अभी कितने हो गए, आपके पास में, हाँ जी, जो number of person है, 15 boys थे, एक चला आगे, अभी कितने हो गए, आपके पास में, 14, कितना आगे आपके पास में, 11 years, कोईड आउट, क्या बता है, जितनी भी average है, उसको लिखो, बस उसके बाद plus minus ही है, plus minus का ध्यान रखना है, अगर आपके पास यहाँ पर opposite case बन रहे हैं, तो क्या करेंगे, यहाँ पर minus करेंगे, यहाँ पर आपके पास में, अगर similar case बन रहे हैं, तो उस case में आप plus करो, ठी करेंगे, similar और opposite का मैं क्या कह रहे हैं, opposite मतलब percent चला गया, फिर भी increase हो रहे है, means opposite हो रहे है, तो वहाँ पर minus करेंगे, person आगया, फिर भी decrease हो रहे है, opposite हो रहे है, minus करेंगे, person चला गया, average भी decrease होगी, that means तोनों same type के, same type के, तो plus कर देंगे, person आ गया, increase हो रहे है, दोनों same type क क्या करेंगे प्लस कर देंगे तो यहां पर क्या आ गया बिलकुल क्लियर है और यहां पर multiply किसे करना होता है इसको जो भी actual है जाने जब परसन चला गया या आ गया है उसके आने जाने के बाद में जितने total number of person है वो लेने आपको ओके next देखो चलो next क्या है the average of six observation अब जरूर ही नहीं आपके पास में number of person ही आएगा observation भी आ सकते है कुछ भी आ सकता है यहां पर ठीक है क्या करें the average of six observation is 12 ठीक है the average decrease by one when a new observation is include observation क्या हो यह है include क्या हो रहा है decrease plus minus plus minus means minus होगा ठीक है तो 7th observation कौन सी होगी means included observation की बात कर रहा हो old 12 minus minus कितना करेंगे बीटा six observation थी six observation थी एक observation और होगी means 7th की बात करेंगे तो total 7 हो गया ठीक है और यह कितना है by one into one करेंगे तो one ही रहेगा कितना आजाएगा आपके पास five any doubt in this question doubt आता है comment section में comment करेंगे doubt आता है comment section में comment करेंगे समझ आ रहा है तो वीडियो को like और share जुरूर करेंगे और इस जोइन करने है ठीक है उसके अंदर six year के previous year questions अमने discuss किया है यह दोनों series बिटे फ्री है दोनों की दोनों series आप जोइन कर सकते हैं तो average age of five member of family is 25 years five member average कितनी है 25 years if a servant of family is included servant include हुआ है servant case हमने find out करने है तो servant क्या है include हुआ है तो यहाँ पर देखो क्या कर रहा include means plus ठीक है और average is increase increase means plus means plus करेंगे बस यह है चोटा सा point ही तो average यहाँ पर जो है servant case आपको find out कर रहे तो servant case कितनी है जी पहले कितनी थी 25 number of person कितने हो गए six कितने हो गए six और यहाँ पर क्या है 40 percent increase हुए 40 percent किसका average का 25 का 40 percent कितना हो गए 25 को 10 कितना हो गए 25 plus 60 85 10 कैसे आया 10 कैसे आया 40 percent काया 25 को 40 percent कितना हो गएगा कितना हो गएगा ने आपके पास में next देखिए next question the average age of 30 woman decrease by 3 months if a new person Priyanka is included in place of 25 year old woman आप देखो धिहान से point को समझो एक person include हो गया है in replacement of second that means what कि एक चला गया और दूसरा आ गया that means कि जो total number of person है वो तो उतने के उतने ही है total number of person कितने उतने के उतने ही है तो अब इस case के अंदर जो हमारे पास में new person आएगा जैसे यहाँ पर यह क्या कह रहा है कि the average age of 30 woman decrease by 3 months if a new person Priyanka is included in place of 25 year old woman ठीक है तो अब यहाँ पर जो included person होगा तो उस case आप कैसे find out करोगे included person यहाँ पर कौन है Priyanka कैसे find out करेंगे जो separated person है जो separated person है उस case उस case plus minus plus minus क्या आपके पास में जो average के अंदर फरक पड़ है ठीक है अब यहाँ पर देखो number of person कितने है 30 है पहले भी 30 थे अभी 30 है और यह यहाँ पर क्या कह रहा है decrease हो रहा है decrease हो रहा है तो यहाँ पहले क्या करेंगे हम minus 3 months 3 months means year के अंदर अगर में convert करो तो 1 by 4 हो गया into 30, 30 total number of person वही है same ही जो से हमने पिछली बार किया था total number of person के साथ ही हम increase decrease को multiply करते थे ठीक है तो यह कितना हो गया आपके पास में 25 minus 7.5 तो अपने पास कितना आजाएगा इतना ही आएगा साथ चोग के 28 4.5 आएगा 7.5 नहीं आएगा यह होगे आपके पास में 4 सत्ते 28 डन तो वैल्यू कितनी आगी यह जाएगा आपके पास में 17.5 बताओ कितनी calculation है इसके अंदर कोई डाउट आ रहा हो इसके अंदर लिख लो एक बर नो डाउन करो नो डाउन करो यहां पर है जो न्यू पर्सन है न्यू पर्सन है यह प्लेस्ट पर्सन है नो डाउन करेंगे सभी न्यू पर्सन कि उसकी एज वेट कुछ भी हो सकता है ठीक है तो यहाँ पर अपने पास बेटा एज आ रहे है जो मैं एज लिख देते हूँ क्या एगा ? ऐज ओफ दे अपर्सन आज ओफ तर्सन नो डाउन कर लो एज ओफ सेपरेटिट पर्सन प्लस मैनस प्लस मैनस क्यू लिख रही हुँ मै अगर डिक्रीस वो रहा है तो माइनस करोगे इंक्रीस हो रहा है 30 है तो 30 है, into increase or decrease in average हाँ जी बताओ कोई इसमें doubt, note down कर लो इसको देखो यही तो किया है हमने, age of separated person, यह वो मैं चलीगी, ठीक है अब इसके जगह पर नहीं हो आई है प्रियंका, तो हमने क्या क्या चेक किया हो रहा है यहाँ पर हमने देखा कि क्या हो रहा था, decrease हो रहा था, अब यह सारा तो years में था, तो इसलिए हमने उसको years में convert किया, 3 months है, 3 months है तो कितना होगे आपके पास में 1 by 4 year होगे, और total number of person कितने, number of person कितने है 30 थे, तो into 30, हाँ जी बताओ, clear, next देखे, next देखेंगे सभी next देखो क्या आ रहा है, करें कि the average weight of 10 women is increased by 1 kg, 10 women है, increase होगे किस से, 1 kg से, कितने से, 1 kg से, if 2 women of 42 kg and 38 kg are replaced by 2 men, 2 women चले गे, 2 men आगे उसके जगे पर, ठीक है, then find the average weight of both men, अभी आये कौन है, men आए है, गया कौन है, वो men गई है, तो हमारे पास में, जो included person है, उसके जो total है, total weight of total weight of men, 2 men है, कितना आएगा, अभी मैंने आपको बता है, कितना, जो चले गए, उनका total, चले कितने गए, 42 kg था एक का weight, और एक का 38 kg था, तो कितना हो गया यह, 80 kg, 80 आगे है बिटा, ठीक है, प्लस माइनस, प्लस माइनस अगर मैं यहाँ पर करूँ, तो देखो, increase हो रहा है यह, decrease हो ध्यान से चेक करो, क्या कह रहा है वो, increase, increase, increase means, प्लस होगा, 1 kg means, 1 into, कितने लोग है, अभी भी 10 है, पहले भी 10 थे, that means, कि 90, means, दोनों जो मैन हैं, उनका बेट कितना हो गया हमारे पास में, 90, अब यहाँ पर question में क्या का गया है, उसने काया है कि बताओ, average कितना हो गया, तो average कितना हो गया, यहाँ पर 2 है, तो average कितना होगे पास, 90 divided by 2, that means, 45 kg, clear कोई दाउट इसमें, कोई भी दाउट इसमें, next देखियो, next देखो क्या है, the average monthly income, the average monthly income, of 4 earning member of a family is 73.50, 30.50 रुपय है उनकी average, 4 earning member है, उनकी average given है, one member passed away, passed away, मैंतलब चल आ गया, ठीक है, जब भी passed away हो गया, that means, कि अभी तो family में 3 members ही रहे गे, so sad, अब यहाँ पर क्या करें, the average monthly income become 6500, 6500, that means, कि decrease होगी, कितने decrease होगी, 850 रुपय काम होगी, 850 रुपय काम होगी, यही का है, आगे question में, what was the, what was the monthly income of the person who is no more, जो person अभी नहीं रहा, उसके आपको monthly income बताने, that means, कि excluded person के monthly income बताने, simple से बात यह है, तो कितने आगे, आपके पास में, करो calculate, जल्डी से बताएंगे, कितने आगे, क्या बताया था मैंने अभी आपको, जितनी भी आपके पास में average है, उसका as it is लिखो, कितनी थी, 7, 3, 5, 0, परसन कितने रहा गे अभी, 3, परसन कितने रहा गे हमारे पास में, 3, 3 परसन रहा गे, अब decrease कितने आपने पास में, 8, 50 अब प्लस क्यों किया मैंने, decrease हो रहा और excluded है, दोनों माइनस माइनस, प्लस हो गया, ठीक है, कितना आगे आपके पास में, 7, 3, 5, 0, कितना आठती है, 24 और एक 25, 50, 8 रहा रहा नो, 99, 100, ओके, so answer will be 99, 100, कितना आजाएगा, 99, 100 will be the correct answer, done, next देखे, हाँ जी, next देखे, हाँ जी, next question देखे, next question क्या है, यहाँ पर हमारे पास, the captain of a cricket team of 11 member is 26 years, 11 member का, कितना है, 26 years है, तो उसका जो captain है, captain की age, यहाँ पर आपके पास में given है, कि जो captain है, उसकी age कितनी है, 26 years है, and the wicket keeper is 3 years older, that means कि जो wicket keeper है, है, wicket keeper की age कितनी है, 29 years है, यह हमें given है, अब आगे question में क्या है, कि if the ages of these two are excluded, means, अगर इन दोनों की age में हम exclude कर देते हैं, तो उस case में the average age of the remaining player is one year less than the average age of the whole team, okay, तो अब देखो, यह हमारा उसी तरह का case नहीं है, जैसे अभी हम अभी तक करते आ रहे है, exclusion का case है, अब exclude कर रहे है, पर पहले हमारे पास question क्या आ रहे थे, जो हम पहले भी question कर रहे थे, तो उसमें यह हो रहा था कि जो included or excluded person है, उसको हमने find out करने है, और average हमारे पास given है, यहाँ पर क्या है, चो exclude करा है, उनकी age को अपने पास में given है, और find out क्या करने है, what is the average age of the team, team की age find out करने, average find out करने, average find out करने, तो हम कैसे करते थे, यहाँ पर आता है हमारे पास में excluded person का, जो excluded person का हम कैसे calculate करते थे, तो यहां पर देखो excluded person है दो, दोनों का total कितना आ गया है, यह हो गया हमारे पास 455, यह हमें already given है, पहले क्या करते थे, हम यह find out करते थे, कैसे find out करते थे, n into, n into old average, n क्या था, जितने भी number person include और exclude हुए, अब यहां पर हमारे पास में, पहले जो question कहा है, उसमें तो one person include हुआ था, exclude हो रहा था, अब जैसे यहां पर 2 है, तो 2 से मैंने कुणा कर दिया, simple, अगर मैं मान लेते कि में, मेरी average कितनी है, उसके बात क्या करते थे, हम plus minus करते थे, तो plus minus में क्या धिहान रखना था, exclusion है, और increase decrease check करने, exclusion है, that means minus है, less है, that means minus है, minus minus plus, that means कि plus, plus total number of person into average के अंदर ज देखो, total number of person कितने रहेगे, 2% चलेगी, 9, increase decrease कितना और है, 1 का, बता इसके अंदर कोई भी doubt हो, कोई भी doubt इसके अंदर, आप देखो, ये क्या होगे, 9 इधर आगे, अपने पास में, कितना रहेगे, 46 is equal to 2A, तो A की value कितने आगे, 46 by 2, that means 23, विलकुल simple, answer आगे 23 years, याद करो, same मैंने वही apply किया, क्या था आपके पास में, क्या था, number of person excluded और included, included, एक बड़ दुबारा लिख देखती हूँ में, included, excluded person, उसके age हो सकती है, आपके पास weight हो सकता है, आपके पास observation हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, runs हो सकते हैं, आपके पास में, it doesn't matter, जो भी given है, यहाँ पर age है, तो मैं एक बार age लिख ले, क्या आएगा, N into old average, N into old average, ठीक है, plus minus, plus minus number of person, total number of person into increase or decrease in average. आप देखो, जो given है, उसको put कर देंगे, जो हमें find out करना है, वो find out कर देंगे, अब आपको, कि मैंने इतना बड़ा formula या आध करें, ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर आप थोड़ी सी practice करोगे, तो directly लिखोगे, जैसे अभी हमने directly लिख है, ओके, so, I hope सभी को clear होगे, inclusion और exclusion का concept, देखो पीटा, अपना न, C set के लिए, हम अलग लग, आप लोगों के लिए, कोशिश कर रहे हैं, कि आपको अच्छे से अच्छा सब कुछ provide किया जाए, ठीक है, तो उसके लिए, एक हमारे different courses हैं, video lectures हैं, कुछ video lectures हैं, कुछ हमारे पास में test series available हैं, कुछ micro courses हैं, तो इसके अंदर से अगर हम video lectures की बात करें, तो देखिए, C set के लिए complete course है, आप complete course ले सकते हो, अगर आप बिगनर हो, अगर आपको लगता है कि quant logical reasoning में अभी कर रहा हूँ, और मेरा काफी time हो गया, इन से link छ lectures हैं, इसके अलावा exam specific question series है, जिसके अंदर अभी lecture चल रहा है, this is totally free, previous year question series है, this is totally free, जो students already prepare कर रहे हैं काफी time से जिनको लगता है कि हांजी अभी हमारे concepts के लिए रहे, तो इन दोनों को तो सभी ने join करना ही करना है, यह आप लोगों के लिए बहु ज्यादा helpful रहने वाली ह से काओ कि हांजी यह helpful रही है हमारे लिए, ठीक है, दूसरा है कि अगर आपको लगता है कि क्वांटी में थोड़ी problem आरे तो आप quantitative aptitude ले सकते हो only, अगर आपको logical reasoning में issue आ रहा है, आप सिरफ logical reasoning ले सकते हो, सेम भी अगर English के कुछ concept की problem आरे तो आप English ले सकते हो, done, इसके ल micro courses, अगर आप कहते हो कि नहीं, ऐसे नहीं, मुझे किसी-किसी particular topic में issue आ रहा है, पूरा complete मेने क्यों लेना है, ठीक है, तो उस case के अंदर, देखे, maths, mental ability, logical reasoning, decision making, English comprehensive, सभी के क्या है है, आपको पास micro courses अबलेबल है, जब आप micro courses पे जाते हो, इसका अपको क्या रहेगा, कि syllabus wise इस सारे, कि सारे micro courses आपको मिल जाएंगे, जैसे for example, यहाँ पे आगे, आपके पास में, ठीक है, जैसे number system, LCM, number series, सारे है, ठीक है, see all करोगे, आपको सारे मिल जाएंगे, जो आपको चाहिए, for example, आपको कहते है, number system तो काफी जादा important है, क्योंने, सरफ number system ले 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 हो, आपकी मरजी है, बेटा, अगर आपको किसी भी particular topic में issue आ रहा है, आप particular topic लो, मैं यह नहीं कहरें कि complete में जाओ, particular topic आप ले सकते हैं, okay, so students, it was all for today, मिलते है next class में, एक बर सभी ने चेक करना है, देखो, बलकि आप micro courses से यह चेक कर सकते हो, क्या हम provide कर रहे हैं, वहाँ से particular एक बर चेक करने के लिए ले सकते हैं, तो micro courses एक सभी ने try जरूर करना है, okay, so students, thank you, मिलते है next class के अंदर, thank you so much.